जब मुकश्मीर से एक बड़ा सरखास्ता है वो सामने आया है उम्शानती है वो जुरूर लिखेगा आये दिन हम आपको कई बार है वो सरखास्ते के सूचना है वो देते रहते हैं लेकिन सबसे बड़ा जो सरखास्ता है वो जमुकश्मीर में है वो आज हुआ है आखिर पूरी खवर किया है इस खवर को मैं आपको पूरा है वो डिटेल में सुनाओंगी अगर बात करें तो जमुकश्मीर कदुमपूर से एक सरखास्ता है वो सामने आया है काफी गंबीर जे सरखास्ता है जमुकश्मीर आश्ट्य मार्क पर मोट पासिंग के पास चनिवार दो मार्च की सुबाइक बड़ा सरखास्ता है वो हुआ है जहां एक तेज रफ्तार जो टैंकर ने है पहाड़ी से टकरा जाने से एक शक्स की है जो मोथ हो गई है रास्ते की सूचना मिलते ही मोके पर है जो पुलीस है वो पहुंची है और उसके शप को है वो वरामत कर पोश्माडम के लिए दंपूर के सरकारी हस्पताल में जो बेजा दिया गया है कल के दिन भी हमने आपको एक सूचना थी वो दी थी वहीं रामबन जिले में शुकरबार को एक मार्ष को जमु से गाटी जो पट्रोल लेकर वो जा रहा था और उसमें अपना नियंतर खोने की बजा से सडक से करीब 1500 फीट नीची खाई में है वो गिर गया और इस हास्ते के चलते उस चालक की है जो मोत हो गई और पुलीस ने बड़ी ही मुझकिल से उस टैंकर को है वो खाई से है बहार निकाला जा 450 जो शिर्नगर था वो जा रहा था और उस बैटी चश्मा इलाके में पट्रोल से बड़ा जो टैंकर है अचानक जो अपना है जो नियंतर है खोने की बजा से है वो सडक के नीचे है करीब 1500 फीट नीची खाई में है गिर गया और खाई से गिरने के साथ पैट्रोल से जो ल चित्रे हो गए और उसमें जो बैठा जो जो चालक था वो भी उसकी भी जो है दर्दनाख है वो मिर्ति हो गई और बहुत उन्चाई से गिरने की बजा से टैंकर के जो चित्रे चित्रे हैं वो हो गए और नीचे गिरने पर टैंकर का कुछ हिस्सा है वो चिनाब नदी से अगर कोई भी बहान चलाते हैं तो साब्दानी बढ़ती है और एक और बड़ा सरकास्ता है वो उद्वपूर से सामने आया है और उस हास्ते में हैं एक और चालकी है वो मृत्ति हो गई और आप भी जो कमेंट बॉक्स में उम्शान्ती है वो जूर लिखिएगा और तमाम बड़ी अपडेर के साथ बने रहें जेके सन्राइस के साथ